हेलो विल्कम टो और यूट्यूब चैनल दा मैथमेची शो फ्रेंड्स आई होप इस वीडियो में हम लोग एक ट्रिक को सिखने जा रहे हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं फ्रेंड्स आपके सामने यह फीगर है और कॉस्टिन है वाट इस पेरिमीटर ऑफ फीगर तो इस question को हम लोग एक ट्रिक का यूज़ करके बनाएंगे फ्रेंड्स आपके सामने यह dimension दिया गया यहां 42 यह 58 यह 10 यह length 8 है यह x है यह 9 है यह 12 है यह y है यह 5, 8, z और 4 इस तरह से dimension दिया गया है लेकिन हम लोग इस question को एक ट्रिक का यूज़ करके बनाएंगे perimeter हम लोग जानते हैं कि perimeter क्या होता है boundary का जो length होता है उसको add कर दें तो perimeter निकल जाएगा मतलब यह यह और यह सारा जो दिया हुआ dimension है इन सभी को अगर हम लोग जोड़ दें तो इस figure का perimeter निकल जाएगा लेकिन यहां क्या है कि x है यह y है यह z है यह given है और यह सारे variables हैं इस इसका value हम लोगों पता नहीं है फिर भी हम लोग इस figure का perimeter निकल सकते हैं इस trick का use करके तो ऐसे figure में हम लोग क्या करेंगे simply जो हमें हमें पता है कि rectangle का perimeter कैसे निकलते हैं हम लोग same to same उसी तरह इस figure का perimeter हम लोग निकल सकते हैं तो perimeter perimeter of the figure equals 2 into अगर इसको लेंथ मानेंगे तो ये ब्रेथ हो जाएगा तो 2 into 58 plus 42 equals 2 into 58 or 42 का सम क्या होता है 100 100 equals 200 तो इस figure का perimeter 200 होने जा रहा है और हम लोगो को इस question में x y z का value नहीं निकलना था सिफ perimeter निकलना था तो हम लोगो ने इस question में perimeter को find किया friends I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके वे लाइकन दबा दें Thanks for watching